नमस्कार, खबर एक्स्प्रेस में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आपके साथ पमिसिंग और आईए करते हैं खबरों की शुरुआत पर इससे पहले नजर डालेंगे महानगर की खबरों की ओर परिवहन विभा के विशेश सचीव ने हाई कोट के चीफ जस्टिस प्रकाश शिवास्तव और जस्टिस राजश्ट्री भटचार्य के डिविजन बेंच में एक एफिडेविट दाखिल किया है इसमें कहा गया है कि चार साल पहले तैय किया गया किराया ही बस और मिनी बस वाले ले यह सुनिश्टित किया जाएगा यानि निवनतम किराया बसों के लिए साथ और मिनी बसों के लिए आच रुपे ही होगा कॉंग्रिस के स्थापना दिवस के उपलक्ष में प्रदेश कॉंग्रिस के अध्यक्ष एवं वरिष्ट नेता अधी रंजिन चौदरी ने बुधवार को राज्य में भारत जोडो यात्रा की शिरुवात की साथ में वरिष्ट नेता चेला कुमार प्रदी भटचार्य अब्दुल मन्नान अमिताब चकरवर्ती संतोष पाठक वप्रदेश युवा कॉंग्रिस अधियक्ष अजहर मलिक समेत अन्य मौजूद थे यह यात्रा उत्तर 24 परगना जिला के दक्षिनी हिस्से से शुरू हुई और इसका समापन लगभग 800 किलोमीटर दूर दारजुलिंग की पहाड़ियों में होगा दारजुलिंग नगरपालिका में BGPM के बॉड़ी गठन के बाद पुर्वजी टिये प्रमुक विनेय तमाग ने त्रेनमुल से अलविदा कह दिया जिस प्रकार हामरो पार्टी ने दारजुलिंग नगरपालिका को छीनते हुए अनीत थापा की पार्टी भारतिय गौर का प्रजातांत्रिक मोर्चा ने बॉड़ी पर कब्जा किया इसके विरोध में बिनेय तमाग में त्रेनमुल से इस्तीफा दे दिया लेक टाउन थाना अंतरगर्थ बांगुर एविन्यू में नो पार्किंग जोन में खड़ी एककार को लेक टाउन ट्राफिक पुलिस द्वारा रेकर व्यांग से उठा कर लेक टाउन ट्राफिक गार्ड में लाया गया जिसके बाद गारी के मालिक साकित अगरवाल ने क्यूं गारी उठा कर लाया गया यह जानने के लिए जब लेक टाउन ट्राफिक गार्ड कार्याले पहुचे उस दोरान पुलिस करमचारी के साथ उनकी कहा सुनी हो गई जिसके बाद साकेत अगरवाल ने आरोब लगाया कि ट्राफिक विभा के 10-15 पुलिस कर्मिचारी उनको जम कर पिटाई कर दी सब्सक्राइब लगाया कि अपने अपने अमार गाड़ी निया ओता है चंदन सरकार आमार छोटो भाई के धक्का दिये चे वो बोल चे तुम्हीं आमार हाथ हाथ छाड़िये चो धक्का दिये चो ठीकाचे खाना कुल थाना प्रभारी पर घर में तोर फोर और महिला के साथ बतसुलूकी का आरोप लगा है इस घटना को लेकर इलाके में संसनी का माहोल है खाना कुल दो पंचायत, समीती की सदस्य तथावन भूमी विभाग की कर्मध्यक्ष प्रतिमा बोधक ने थाना प्रभारी सुमन कुंटु पर आरोप लगाया है कि सोमबार की रात तलाशी करने आई पुलिस ने घर का दर्वाजा और ग्रिल तोर कर प्रवेश किया और पत कि ég अतरा मादफ लुड और गांख शुना पूलिस ने को अम रार शूने मोहिला फोलिस कि चिलो ओंद मोहिला फोलिस किलो, अन्र highly ऴ्र जृलिश कि चा आप छेले बूलिस मोहिला फोलिसीलो जा मियाग जामी आगे नियुक्ता चार हो लो अमी एर बिरूप्ध एक्सान लीत चाहिए अर हो जए अमी एज ना होले आप्तों ता कर वे जने खाना कुल शाना रोशी ता जने धाई थागिए बिशोयनी आमार जेटा बख्तोब्बो गतोगा लास्ट्रेजरमा अटा घर्टना होई चे से खबर आमार काचे वेशे छिलो एम सब्सक्ते के जेटा दुर्फाग जने उनी होच्चोन आमार कंचाय सुमीत रुत्तों ता क्यों सक्रियो कर्मा धखको बनो हुमीर तो उनार ज प्रुचुर भांचुर चालिये छेन एबां उनी आजग्यों अमार काचे फगाल बयाला एस्टी लें कांधे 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 बां उनी अत्तों तो सामाजीक एक्ट निरापत्त हीनोता है भोग जेन तो आमी जेदू ब्लाग प्रसास्टने रोईची वीडियो हीचाब आमा अब रुक करते हैं देश-विदेश की खबरों की ओर मनुरंजन जगत की ओर एक नजर तुनीशय शर्मा स्वीसाइड केस में गिरफतार हुए उनके एक्स बॉइफ्रेंड शिजान खान को पुलिस ने कोट में पेश किया कोट में पेशी के बाद उनको दो दिन के पुलिस कस्टेडी में भेज दिया गया है अब इसी बीच तनूशा के चाचा पवन शर्मा ने कहा कि शिजान के मिलने के बाद तुनीशय का वेवहार बदल गया था उसने हिज्जा पहनना शुरू कर दिया था कल का मौसम इतना ही नमस्कार